Hello everyone, this is Asif Taj and welcome back to the Bloc Master course और ब्लॉक क्लीन आर्किटेक्चर कोर्स। और इस लेक्चर में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप नेटवर्क एपीआई रिक्वेस्ट को किस तरह से मैनेज करेंगे और कितना क्लीन कोड आप लिखेंगे कि आपकी जो क्लासेस होंगी वो सॉलिड प्रिंसिपल्स को फॉलो करेंगी। बाय सॉलिड प्रिंसिपल्स मींस कि आपने कोड एक दफ़ा लिखना है और जो भी क्लास आप लिखेंगे वो फ्यूचर के लिए मॉडिफाइबल होनी चाहिए, मीन्स आप उसको, आ, आप उसको अपग्रेड कर सकें। फॉर एग्जांपल आपने एक क्लास में कोड लिखा है गेट एपीआई का, तो फ्यूचर में अगर आपको POST एपीआई या आपको पुट एपीआई उसमें इंटीग्रेट करनी है तो आपकी जो क्लास है वो मॉडिफाइबल होनी चाहिए, ठीक है। तो किस तरह से होगा ये सारी चीज़ें और आप एक दफ़ा कोड लिखेंगे और उसको बार बार आपको रिपीट नहीं करना पड़ेगा, ये सारा प्रोसेस किस तरह से होता है इस वीडियो में आपको सब कुछ सिखाऊंगा। ट्रस्ट मी गाइस, अगर आप इसको समझ गए ना, मैंने एक दफ़ा ये कोड लिखा था आज से तीन साल पहले और मैं हर प्रोजेक्ट में इसको यूज़ करता हुआ आ रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप इस सिंपल से कॉन्सेप्ट को सीख लें ताकि आप भी एक डेमो प्रोजेक्ट बना लें और उसको इंपोर्ट करके अपने फ्यूचर के प्रोजेक्ट्स में आप यूज़ करते रहा करें, ठीक है। सो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा WhatsApp channel, Facebook group join कर सकते हैं, linkedin, Instagram भी मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। सो आइए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हम अब क्या करेंगे, हम यहाँ पर डेटा, आपको याद है हमने एक्सेप्शंस हैंडल कर ली थी, ठीक है, लेकिन ये एक्सेप्शंस जो है ये नेटवर्क में आती हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर हम एक, एक और डायरेक्टरी क्रिएट करते हैं नेटवर्क के नाम से, ओके। और यहाँ पर नेटवर्क के नाम से डायरेक्टरी क्रिएट करने के बाद यहाँ पर हम लिखेंगे बेस API services या बेस API services, ठीक है, बेस एपीआई। ओके, सो मैंने एक abstract class क्रिएट की है with name base API services और अब इसके अंदर मैं कुछ फंक्शंस यूज़ करूंगा। फ्यूचर जो कि डायनामिक होगा, ठीक है, डायनामिक वैल्यू को रिटर्न कराएगा और इसको मैं कहूँगा गेट एपीआई, ओके, एंड इसको हम पास करेंगे input string URL and that's it, ठीक है। अगेन इसको मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, ओके, एंड then again यहाँ पे नीचे पेस्ट कर दूंगा, इसको मैं कहूँगा POST एपीआई और यहाँ पर मैं इसको दो पैरामीटर पास करूँगा, string URL and var data, ठीक है। इसमें हम डायनामिक डेटा पास करेंगे एंड ये I think ये डेटा टाइप गलत है जिसकी वजह से आपके पास एरर आ रहा है, ठीक है। ये दो मेथड्स मैंने यहाँ पर क्रिएट किए हैं abstract class में। Abstract class base API service, get API, post API. And अगर आप फ्यूचर में आप यहाँ पर और ऐड करना चाहें जैसे कि लेट से डिलीट, ओके, तो डिलीट एपीआई में आपको इनपुट सिर्फ यूआरएल चाहिए होता है, ठीक है, बाकी डेटा आप को नहीं चाहिए होता, ठीक है। तो ये ये आपने तीन पैरामीटर क्रिएट कर लिए, ठीक है, लेकिन मैं सिर्फ दो ही यूज़ करूँगा, गेट और POST, ये जस्ट आपको समझाने के लिए था, ठीक है। अब मैं आ जाऊँगा नेटवर्क में और यहाँ पर एक और एक और क्लास क्रिएट करूँगा और उसको मैं कहूँगा नेटवर्क। मैं एक और क्लास क्रिएट करूंगा नेटवर्क सर्विसेज एपीआई जो, ठीक है, और यहाँ पर इस क्लास को यहाँ पर मैंने क्रिएट कर ली, ठीक है। अब ये क्या करेगी, ये इंप्लीमेंट करेगी, किसको इंप्लीमेंट करेगी, हमारी बेस API services को, ठीक है, बेस API services को। जैसे ही आपने यहाँ पर इसको क्रिएट किया तो आपके पास देखें यहाँ पर आ रहा है create two missing overrides function, ठीक है। यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, क्योंकि हम बेस API services को इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर हमने दो मेथड्स लिखे थे, ठीक है, इनको अब हम ओवरराइड कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हम आगे और इनके अंदर इन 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 दोनों का इससे रिलेटेड कोड करेंगे, ठीक है। अगर आपको याद हो तो pubspec dot yaml file में यहाँ पर हमने एक पैकेज यूज़ किया था HTTP, ओके, ये रहा पैकेज HTTP जो कि हमने यूज़ किया था। अब इस पैकेज को यूज़ करते हुए हम अपनी नेटवर्क API service में जाएंगे और यहाँ पर हम इंपोर्ट कर लेंगे, अ, HTTP, ठीक है, एज H T T P, H T T P, ठीक है। और यहाँ पर गेट API में अब यहाँ पर इसका हम कोड लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखें तो अब आपके पास एरर आ रहा है, ये आपको कह रहा है कि ये फ्यूचर कुछ रिटर्न करेगा, ठीक है। एंड एक और चीज़ अगर आपने देखी हो तो बेस API service में ये देखें ये डायनामिक डेटा रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप इसको कुछ डायनामिक डेटा रिटर्न करवाएंगे तो आपने फ्यूचर फंक्शन को आपने क्या कर देना है, डायनामिक डायनामिक, और यहाँ पर आपने एसिंक कीवर्ड यूज़ कर लेना है और यहाँ पर भी आपने एसिंक कीवर्ड यूज़ कर लेना, तो आपके जो एरर्स हैं वो अब यहाँ से ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक और एक्स्ट्रा, यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब हम आ जाएंगे और गेट, गेट API की लॉजिक्स लिखेंगे, ठीक है। और गेट API की लॉजिक ये है कि आप यहाँ पर इसको पे-, कर दें ट्राई और कैच, ठीक है, ट्राई और यहाँ पर बस ट्राई, ट्राई रहने दें, ठीक है, ट्राई। और यहाँ पर अब देखें ऑन, अगर आपके पास एक्सेप्शन आती है, ठीक है, तो यहाँ पर लेट से सॉकेट एस ओ सॉकेट की आपके पास एक्सेप्शन आती है, ठीक है, लेट से आपके पास इंटरनेट सॉकेट एक्सेप्शन जो होती है वो इंटरनेट एक्सेप्शन होती है, तो यहाँ पर आप इसको क्या करेंगे, थ्रो करेंगे कौन सी, अब आप नो इंटरनेट एक्सेप्शन को थ्रो करेंगे और वो नो इंटरनेट एक्सेप्शन का कोड हम ऑलरेडी लिख चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर देखें ये आपके पास क्लास ऑलरेडी इंपोर्ट हो चुकी है, आ, नो इंटरनेट एक्सेप्शन की, ठीक है। देखें ये ऐप एक्सेप्शन के, और आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखें यहाँ पर आ जाएंगे अपनी ऐप एक्सेप्शन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या कर लिया, न, न, अ, जो नो इंटरनेट एक्सेप्शन है इसको हमने कैच, कैच कर लिया, ठीक है। अब एक दूसरी एक्सेप्शन आती है और वो, वो आती है आपके पास, अ, रिक्वेस्ट, अ, रिक्वेस्ट टाइम आउट की आपके पास अक्सर आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं टाइम आउट, ठीक है, ये देखें टाइम आउट एक्सेप्शन। तो यहाँ पर आप आ जाएं और आपने जो, अ, टाइम आउट के लिए जो भी आपने एक्सेप्शन यहाँ पर, अ, लिखी हुई है, ठीक है, वो आप यहाँ पर आप इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है, जो भी होगी। मैं यहाँ पर फेच डेटा एक्सेप्शन कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर, अ, कह देता हूँ no time out try again, okay. And then आपने क्या करना है, दैट्स इट, ठीक है। ये एक्सेप्शन आपके पास दो मेन एक्सेप्शन आपके पास हैंडल होगी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, final response is equal to, आपको पता है कि, कि फ्यू-, अ, जो HTTP है वो फ्यूचर फंक्शन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्या करना है, गेट, और गेट में आपके पास क्या आ जाएगा, U R I, U R I dot parse, और URL आपको कहाँ से मिलेगा, यहाँ से मिलेगा, ये आप यहाँ पर ले आएंगे, ठीक है। एंड then आप यहाँ पर सेमी कॉलन यूज़ कर लेंगे, ठीक है। और आपने अगर यहाँ पर टाइम आउट यूज़ करना है तो आप उसको बता सकते हैं कि लेट से जब आपने API hit की और आपके पास लेट से आपके पास, अ, 50 सेकंड्स में अगर आपके पास रिजल्ट नहीं आता तो आपने इसको टाइम आउट कर देना है और यहाँ से आप कॉन्स्ट कीवर्ड यूज़ कर लेंगे, ठीक है। अब ये रिस्पॉन्स तो आपके पास आ गया ना, ठीक है, ये रिस्पॉन्स, अब इसको आपने रिटर्न भी करवाना है, ठीक है। लेकिन रिस्पॉन्स आपको पता है कि रिस्पॉन्स के बाद हमने हमारे पास रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस कोड होते हैं, डिफरेंट स्टेटस कोड होते हैं और हर स्टेटस कोड का अपना एक पर्पस होता है, ठीक है। तो अब जो ये 200 स्टेटस कोड है इसका पर्पस है कि आपकी रिक्वेस्ट सक्सेसफुल होगी, 400 का पर्पस है कि आपकी रिक्वेस्ट में कोई इशू है, ठीक है। 401 का पर्पस है कि आपके पास टोकन इनवैलिड है। तो ये स्टेटस कोड आप किस तरह से हैंडल करेंगे, अब आइए हम आते हैं स्टेटस कोड्स की तरफ, ठीक है। अब यहाँ पर हम आ जाएंगे और यहाँ पर स्टेटस कोड के लिए आप क्या करेंगे, आपने सिंपली एक डायनामिक फंक्शन लिखना है, ठीक है, रिटर्न रिस्पॉन्स और आप इसको पास करेंगे H T T P dot response, ठीक है, ये वाला, ठीक है। और यहाँ से आप कर देंगे इसको रिस्पॉन्स और ये आप इसके इनसाइड आ जाएंगे, ठीक है। देन आप स्विच स्टेटमेंट यूज़ करेंगे और यहाँ से आप इसको पास करेंगे रिस्पॉन्स, ओके, एंड देन आप यहाँ पर इसके केसेस बनाएंगे, केसेस, ठीक है। लेट्स से अगर यहाँ पर रिस्पॉन्स 200 आता है तो आप क्या करेंगे, यहाँ से आप करेंगे dynamic, okay, dynamic and then आप यहाँ पर response is equal to JSON decode और ये जो आपने इसको रिस्पॉन्स पास किया था ना, इसकी आप बॉडी इसको यहाँ पे पास कर देंगे, ठीक है। तो ये आपके पास डिकोड हो गया, ठीक है। और यहाँ से आप इसको रिटर्न करवा देंगे आपका ये वाला रिस्पॉन्स, ठीक है, आर ई एस रिस्पॉन्स, और ये आपके पास चला गया रिस्पॉन्स, ठीक है। ओके, यहाँ पर हमारे पास कॉन्फ्लिक्ट्स आ रहे हैं इस रिस्पॉन्स में और इस रिस्पॉन्स में, तो हम इसको कह देंगे जेसन रिस्पॉन्स और ये आ जाएगा आपके पास इस तरह से, ठीक है। और आप यहाँ पे सेमी कॉलन ऐड कर देंगे। सिमिलरली यहाँ पर आप स्टेटस 400 कर देंगे, ठीक है। जब स्टेटस 400 पे आप देखें आपके पास स्टेटस 400 आपके पास बैड रिक्वेस्ट होती है तो आपके पास एपीआई से कुछ ना कुछ रिस्पॉन्स आता ही है, ठीक है। लेट से अब आपके पास थर्ड है, यहाँ पर और बहुत सारे स्टेटस कोड हो सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास लेट से यहाँ पर 500 है, ठीक है, तो इसका इसका पर्पस क्या है, इस, इसका, इसका मतलब ये है कि आपके पास एरर आ चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर थ्रो करवा देंगे एक्सेप्शन। कौन सी एक्सेप्शन, ठीक है, लेट से डेटा फेच, जो भी एक्सेप्शन आपने यहाँ पर अपने लिए लिखी है वो देख लें। मैं यहाँ से फेच डेटा एक्सेप्शन को यूज़ कर लूँगा, ठीक है, फेच डेटा एक्सेप्शन, ओके। और यहाँ पर मैं इसको कह दूँगा एरर कम्युनिकेटिंग विद सर्वर, और आप चाहते हैं तो रिस्पॉन्स कोड, यहाँ से आप इसका रिस्पॉन्स कोड जो भी है, ठीक है, response dot status code dot to string, वो आप इसको यहाँ से भेज सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से आप इसको सेमी कॉलन यूज़ कर देंगे, दैट्स इट, ठीक है। और आप मल्टीपल यहाँ पर और बहुत सारे आप स्पॉन्सर कोड यहाँ पर स्टेटस कोड हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। ये जस्ट मैंने आपको सिखाने के लिए किया था। यहाँ पर आप आ जाएंगे फोर फोर ज़ीरो वन, ठीक है, लेट्स से 401, तो यहाँ पर आप अपनी एक्सेप्शन में चले जाएं और यहाँ पर आपको याद हो तो ये देखें अनऑथराइज और बैड रिक्वेस्ट एक्सेप्शन, ठीक है। अनऑथराइज एक्सेप्शन पे आप आ जाएं और यहाँ से आप इसको थ्रो करवा दें दिस वन, ठीक है, अनऑथराइज एक्सेप्शन, तो ये आपके लिए ये हैंडल हो गया, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। तो अब ये जो रिटर्न रिस्पॉन्स है इसको मैं कहाँ पे ले आऊँगा, यहाँ पे, ठीक है। लेकिन देखें ये आपको क्या रिस्पॉन्स रिटर्न कर रहा है, जेसन रिस्पॉन्स रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो हम एक और वेरिएबल यहाँ पर क्रिएट करेंगे डायनामिक, ठीक है, जेसन रिस्पॉन्स, ठीक है। और यहाँ पर हमने क्या करेंगे, return JSON response is equal to रिटर्न, ठीक है, और इसमें हम पास कर देंगे रिस्पॉन्स, ठीक है, ये आपने इसको रिस्पॉन्स पास कर दिया, सिंपल। एंड ये अब आपने क्या करना है, अब देखें ये आपने रिटर्न भी करवाना है, ये जेसन रिस्पॉन्स यहाँ पर आ गया ना, तो यहाँ पे नीचे आके आपने इसको रिटर्न करवा देना है जेसन रिस्पॉन्स, ये सिंपल, ठीक है, इतनी सी बात थी। अब अगेन सारा सेम कोड आप इसका यहाँ से कॉपी करेंगे, ठीक है, और अब आप आ जाएंगे POST API में। ओके, POST API में यहाँ पर आपको पता है गेट की जगह POST होता है, ठीक है, और टाइम आउट वहीं पे रहेगी, और यहाँ पर आप इसको पास करेंगे बॉडी, ठीक है, और बॉडी का जो डेटा आएगा वो कहाँ से आएगा, वो यहाँ से आएगा, ठीक है, बॉडी का डेटा कहाँ से आएगा, ये, ठीक है, और इसको आप यहाँ पर कर दें वॉर डायनामिक डेटा, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए, और ये बॉडी आप यहाँ पर इसको आ, ये इस तरह से आप इसको ये पास कर देंगे, तो ये आपके पास एरर ख़त्म हो गया और सिंपली आपका सारा कोड देखें सिंपली खुद ब खुद हैंडल हो गया, ठीक है। तो ये सिंपल सा काम था जो कि API के लिए आपने करना होता है। अगेन अब आप देखें इसका फ़ायदा ये है कि आपने यहाँ पर गेट API का कोड लिख लिया ना, तो इसको आपको यूटिलाइज नहीं करना, इसको आपको बार बार आप इसको यूज़ करेंगे, ठीक है, एंड इसको आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। Same goes for state response code, अगर आपके पास फ्यूचर में और रिस्पॉन्स कोड यहाँ पर आते हैं तो आप उनको सिंपली यहाँ पर जस्ट मेंशन कर देंगे और वो आपके लिए हैंडल हो जाएंगे, ठीक है, आपके लिए क्या हो जाएंगे, हैंडल हो जाएंगे। एंड uh, इनमें से अगर कोई भी नहीं आता तो आप डिफ़ॉल्ट भी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर स्टेटस कोड इनमें से कोई मैच नहीं करता तो डिफ़ॉल्ट आपके पास एक ऑप्शन होता है, ठीक है, F A U L T default, और यहाँ से आप एक्सेप्शन थ्रो करवा दें जो भी एक्सेप्शन आप थ्रो करवाना चाहते हैं, ठीक है। ये अनऑथराइज है लेकिन आपका अपना कस्टम मैसेज भी यहाँ से थ्रो करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सा कोड था यार नेटवर्क सर्विसेज API का, जिसमें आप API को मैनेज कर सकते हैं। एंड uh, यहाँ पर आप अब आप सिंपली क्या करेंगे, अगर आप यहाँ पर डिलीट API करना चाहते हैं, ठीक है, डिलीट आपको पता है कि इसमें वो होता है सिर्फ URL चाहिए होता है, इसमें आपको ये डेटा नहीं चाहिए होता, ठीक है, क्योंकि ये POST API नहीं है। तो यहाँ पर आप आ जाएंगे एंड सिमिलरली आप इस गेट API की कॉपी बनाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर आप नीचे पेस्ट कर देंगे और इसको आप कह देंगे डिलीट API। ये वाला नेम शुड बी, ये वाला जो नेम है ये सेम होना चाहिए जिस तरह के आपके पास आपकी जो API service है, यहाँ पर देखें ये ये दोनों नेम सेम होने चाहिए, ठीक है। तो ये सेम हो गए। देन आपने क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद इसको इसको सिंपली यहाँ पर आपने डिलीट कर देना है। तो ये देखें आपके लिए डिलीट API का भी। फ्यूचर में अगर आपको पुट API कुछ भी करनी है, पुट करनी है, तो वो POST की तरह होती है, तो यहाँ से आपने POST की जगह आपने इसको कर देना है पुट, और ये देखें आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, ठीक है। तो आपने इस तरह से सोचना होता है और इस तरह से आपने कोड को क्लीन करना होता है कि मैं एक दफ़ा क्लासेस में कोड लिख लूँ और मुझे बार बार उनको चेंज ना करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपनी एक्सेप्शन अपने अकॉर्डिंगली आप जो भी आप बना रहे होते हैं उसके अकॉर्डिंगली भी मैनेज कर सकते हैं, ठीक है, और सिंपली यही कोड होता है। ओके, अब ये सारा कोड हम लिख तो रहे हैं लेकिन यूज़ कब करेंगे, ठीक है। तो ये सारा कोड अब हम नेक्स्ट वीडियो से इसको यूज़ करना सीखेंगे और जब हम लॉगिन एपीआई इंप्लीमेंट करेंगे, गेट एपीआई इंप्लीमेंट करेंगे और, और गेट की मैं दो एग्जांपल्स करूँगा, उन दोनों में आपको आइडिया होगा कि ये कितना यूज़फुल है और कितना बेनिफिशियल है, ठीक है। अभी तो हम एपीआई के थ्रू कर रहे हैं और मैं आपको मॉक डेटा के साथ भी करके दिखाऊंगा। तो ये जितना कोड, जितना, जितना कोड हमने लिखना है किस तरह से हमें हेल्पफुल करता है, ये आपको आगे फ्यूचर की जब हम इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करेंगे ना तो आपको वहाँ पर आइडिया होगा कि ये कितना पावरफुल है और कितना क्लीन है और कितना ईजी है हमारे लिए समझने के लिए, ठीक है। तो आई होप आपकी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके अलावा मेरा फेसबुक का ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप का चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक्डइन Instagram पे मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। So thank you so much for watching this and I will see you in the next one.